Hello all of you, जय हिंद। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope सब बहुत ही बढ़िया और स्वस्थ होंगे। तो ये emrs hostel warden और जैसे दोनों का एग्ज़ाम हो चुका है और I hope आप सबका एग्ज़ाम बहुत ही बढ़िया हुआ होगा। सीधे पॉइंट पे आऊँगा मैं, ठीक है, मुद्दे की बात करूँगा। यहाँ पर देखो हम कट ऑफ की बात करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले थोड़ी सी हम बात करेंगे आपके अटेंडेंस की, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। प्लस एक आपके लिए बहुत ही अच्छे इसमें पॉइंट वो है वेटिंग लिस्ट, इसकी बात करेंगे हम, ठीक है। I hope देखो ये हर एग्जाम में होना चाहिए, इवन सीजीएल में, ठीक है, सीपीओ में, सीएचएसएल, एमटीएस, जितने एग्जाम है बैंक के, रेलवेज, हर एग्जाम में होनी चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो मोटी मोटी बात करेंगे, बाकी इसके अलावा वीडियो पसंद आए शेयर कर देना, ये आपकी जिम्मेदारी है। तो अगर देखो हम बात करें अटेंडेंस की, तो अटेंडेंस कहीं ना कहीं जेएसएम में काफ़ी कम थी और ईएमआर वार्डन दोनों में कम थे, ठीक है। इसके देखो रीज़न ये थे ना कि पहली बात दोनों एग्जाम सेम डे पर थे, कुछ लोग का ऐसा हुआ कि सेंटर दोनों के अलग अलग पड़ गए थे, हालांकि काफ़ी लोग के सेम ही थे लेकिन कुछ लोग के अलग अलग भी थे। प्लस इस दिन कई एग्जाम्स और भी थे, तो काफ़ी सारे रीज़न थे, अटेंडेंस काफ़ी कम रही है। फिर भी मेरे हिसाब से इसमें जो अटेंडेंस थी वो जेएसएस थोड़ी अधिक थी, ठीक है। जैसे कि काफ़ी कम थी अटेंडेंस, इसमें I hope करीब 40 से 45% तक हम एवरेज मान सकते हैं, ठीक है, अटेंडेंस का, कि इतने लोग कम से कम प्रेजेंट रहे हैं एवरेज सबको मिला दिया जाए तो। बाकी आपके रूम में कितने लोग थे आप comment कर सकते हो कि आपके रूम में कितने लोग थे, कितने में से। तो ये देखिए आपके लिए एक बड़ा फैक्टर साबित हो सकता है कि अटेंडेंस कम रही एग्जाम में, तो कहीं ना कहीं कट ऑफ भी थोड़ी सी मैटर करती। बाकी देखो यार कहीं ना कहीं ये जो सिलेबस इसका था ऐसा था कि कोई यूजुअल नहीं था, तो जिसने तैयारी की थी वो एग्जाम में आया रहा होगा, जहाँ तक मेरा मानना है। बाकी देखते हैं आगे, ठीक है। अगर देखो हम बात करें कट ऑफ की, तो कई चीज़ देखो डिपेंड करती है। पहला देखो आपका पेपर का लेवल है कि पेपर का लेवल क्या था। दूसरा आपके देखो वैकेंसी पर भी निर्भर करती है कि वैकेंसी कितनी थी। और तीसरा अटेंडेंस भी काफ़ी मैटर करता है। चौथा इसका सिलेबस भी एक बहुत ही बड़ा फैक्टर है। सिलेबस क्यों? क्योंकि देखो होता क्या है ऐसे एग्जाम्स में जो वैकेंसी कभी कदार आती है, हालांकि ये वैकेंसी देखो पहली बार ही आई थी। इसके अलावा जो वैकेंसी कभी कदार आती है जैसे केवीएस की हो गई, एनवीएस की हो गई, इसमें क्या होता है जो बंदा बैंक वाला टॉपर होता है, मतलब अच्छा बच्चा होता है, एसएससी में अच्छा बच्चा होता है, ठीक है, ये सारे कहीं ना कहीं थोड़ा वैसे मतलब रह जाते हैं, तो आपको पता है उसमें वैकेंसी एक साल बाद आती है, तो ये सारे बच्चे ऐसे एग्जाम से आकर हावी हो जाते हैं। लेकिन यहाँ पे सिलेबस भी इसका काफ़ी डिफरेंट था, इसलिए इसमें ऐसा कोई सीन नहीं होने वाला है। इसकी तैयारी जिसने की थी वही इसमें फाइट कर सकता था बस केवल, ठीक है। अगर देखो हम वैकेंसी की बात करें तो वैकेंसी यार टोटल आपके देखो 669 थी, जिसमें से देखो मेल फीमेल दोनों वैकेंसी एकदम सेम थी, कोई वेरिएशन नहीं, सिर्फ एक वैकेंसी देखो यहाँ पे कम है, एक यहाँ कम है, बाकी देखो सेम है, सेम है, सेम है, सेम है, ठीक है। तो वैकेंसी देखो आपकी यार यूआर की 137, 136 थी, 33 और 33 ईडब्ल्यूएस की, और 90 90 ओबीसी की, 50 50 एससी की और 25 25 एसटी की वैकेंसी थी यहाँ पर। बाकी एक्स सर्विस की वैकेंसी यहाँ पर देखो काफ़ी थी, क्योंकि मतलब इतनी वैकेंसी यहाँ पर थोड़ी सी वेस्ट जाएगी। बाकी ये वैकेंसी देखो एचएच के लिए है।
ठीक है। तो इसको आप थोड़ा ध्यान रखना, ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर देखो हम बात करें सिलेबस की, तो मैंने खुद पेपर को काफ़ी अच्छे से एनालाइज किया है। बाकी देखो मैं आपको बता दिया, ये सिलेबस ऐसा था कि जिसने, अब मान लो कोई बच्चा एसएससी वाला है, बैंकिंग वाला है, अच्छा है, वहाँ पर सेलेक्ट नहीं हो पाया थोड़े से नंबर की वजह से, तो यहाँ पर क्या कर लेगा, जीए सबके लिए भी बात है, रीजनिंग मान लो कर लेगा, और यहाँ पर मान लो थोड़ा बहुत इसमें कर लेगा, बस खत्म काम, इतने में कुछ नहीं होने वाला, ठीक है। इसमें देखो सब करना पड़ता, मेन यहाँ पर देखो गेम आपका खेलेगा एडमिनिस्ट्रेटिव एप्टीट्यूड और पोस्को, ठीक है। ये दोनों देखो चालीस नंबर का था और ये बहुत ही बड़ा मैटर करेगा आपके कट ऑफ में। जिसने इसको अच्छे से तैयार किया था कहीं ना कहीं वही फाइट में आगे होगा। बाकी देखो रीजनिंग है, टाइम आपके पास इतना था ना, एक सौ बीस क्वेश्चन थे और आपके पास ढाई घंटे का समय था, तो टाइम भरपूर था। जिसकी रीजनिंग काफ़ी कमज़ोर भी थी, जिसने बहुत कम प्रैक्टिस भी की थी, उसने भी लगभग बीस में से अट्ठारह क्वेश्चन कर लिए होंगे, अगर सिली मिस्टेक्स ना हुई होगी तो। बाकी जो क्वेश्चन आपके स्टेटमेंट्स वाले थे, ठीक, कथन निष्कर्ष, कथन अवधारणाएं वगैरह, उसमें हो सकता है कि थोड़े से आपको कम समझ में आया होगा अगर आपने उसकी अच्छे से प्रैक्टिस नहीं की थी। बाकी इसके अलावा कोई क्वेश्चन ऐसे नहीं थे जो आप टाइम देने के बाद नहीं कर पाओगे। मान लो कोई क्वेश्चन अच्छा है, आपने उसमें पाँच मिनट दिए, हो जाएगा, टाइम भरपूर था आपके पास इसलिए, ठीक है। अगर देखो मेरे हिसाब से एक अच्छे उसकी बात करें, जो बच्चा यहाँ पर सिलेक्शन लेगा, उसने देखो जीए में कम से कम पाँच क्वेश्चन तो किए ही किए होंगे, सही सही बता रहा हूँ, ठीक है, इतने करने लायक थे। रीजनिंग में अट्ठारह क्वेश्चन आप मान के चलो कि इतने किए ही किए होंगे, हर हाल में सही बात कर रहा हूँ। कंप्यूटर में भी देखो आपके अट्ठारह क्वेश्चन लगभग किए होंगे, ठीक है। बाकी पोस्को देखो जिसने तैयारी की होगी, जिसने अच्छे से पढ़ा होगा, पोस्को कर पाया होगा। ये पोस्को और ये सॉरी पोक्सो है, मैं इसे पोस्को बोल रहा हूँ, मैंने ध्यान नहीं दिया, पोक्सो है, ठीक है। देखो जिसने पोक्सो को और एडमिनिस्ट्रेटिव एप्टीट्यूड जिसने अच्छे से पढ़ा था वो कर पाया होगा। ये कोई ऐसा नहीं है कि मतलब हमेशा आता रहता है, लोग इसे पढ़ के जाते हैं, जितना आपने पढ़ा होगा उतना ही सामने वाले ने भी पढ़ा होगा। तो ये कहीं ना कहीं आपकी फाइट काफ़ी बैलेंस कर देगा। जिसने पढ़ा होगा वही फाइट कर पाएगा, जिसने नहीं पढ़ा होगा, जिसने आखिरी दस दिन पढ़ लिया, पाँच दिन पढ़ लिया, थोड़ा सा मुश्किल रहा होगा। बाकी कई लोग ऐसे भी होंगे जो आखिरी के दस दिन पढ़ कर गए होंगे, ठीक है। तो इसमें I think यार जिसने अच्छे से पढ़ा होगा दस में से कम से कम सात से आठ किया होगा, तीस में से कम से कम पच्चीस तक इसमें भी किया होगा जिसने अच्छे से पढ़ा होगा। बाकी ये देखो डिपेंड करता है आपने इसमें कितने किया है, ठीक है। तो ओवरऑल देखो पेपर का लेवल बहुत टफ नहीं था, पेपर का लेवल देखो ईजी टू मॉडरेट था, क्योंकि मेन आपका रीजनिंग की क्वेश्चन है और ये जनरल अवेयरनेस है। चार पाँच थे फालतू क्वेश्चन जीए में, बाकी बाकी चार पाँच क्वेश्चन आपके अच्छे थे, ठीक है। तो ओवरऑल देखो हम बात करते हैं मेरे हिसाब से कट ऑफ की, तो ये देखो कट ऑफ की रह सकती है, ठीक है। अनरिजर्व नाइन्टी, देखो ये मेल कट ऑफ है, ठीक है, इसमें आप प्लस माइनस टू अपने हिसाब से कर सकते हो। अनरिजर्व कट ऑफ आपकी नाइन्टी थ्री से नाइन्टी फाइव के बीच रह सकती है। एक बात आप ध्यान रखना, ये कट ऑफ मिनिमम है, मतलब कि इससे कम कट ऑफ रहने के चांस बहुत कम है। लेकिन एक बात ये भी है कि जो अभी आपके पास आंसर की है, जो आपको आंसर पता है वो एग्जैक्ट नहीं है। जब आपकी फाइनल आंसर की आएगी तो वहाँ पे काफ़ी सारे वेरिएशंस होंगे, कई सारे क्वेश्चन ऐसे होंगे जिसमें सबको नंबर मिलेगा, कई सारे क्वेश्चन ऐसे होंगे जो आपको सही लग रहा है लेकिन गलत होंगे, कई सारे क्वेश्चन ऐसे भी हो सकते हैं जिससे आपको गलत लग रहा है लेकिन बाकी वो सही होंगे, ठीक है। तो वहाँ पर वेरिएशन होगा। तो अभी अगर आप आपके इससे कम ज़्यादा नंबर थोड़े बहुत हैं तो बहुत निराश मत होना, अभी देखो फाइनल आंसर क्या आनी बाकी है।
लेकिन मेरे हिसाब से मिनिमम कट ऑफ बता रहा हूँ मैं, इससे देखो कम कट ऑफ नहीं जानी चाहिए, क्योंकि यार देखो बात ये ना कि कहीं ना कहीं जो पोक्सो था और आपका डबल ए था उसके देखो प्रिपरेशन I think जो इसके लिए सीरियस रहा होगा उसने किया होगा। एक हज़ार देखो फॉर्म फीस थी तो कहीं ना कहीं जिसने फॉर्म भरा होगा उसने तैयारी भी की होगी। और आपको पता है वैकेंसी इतनी है कि अगर बीस हज़ार लोग भी इसके लिए प्रिपेयर कर लेंगे ना तो फाइट कर लेंगे आपस में, तो ये कट ऑफ रह सकती है। बाकी इससे एक दो नंबर ऊपर नीचे भी हो सकती है, ठीक है। नाइन्टी थ्री से नाइन्टी फाइव you are में रह सकती है, थोड़ी सी हाई भी जा सकती है। इसमें मेन है क्या ना, जेएसए में क्या था उसमें देखो थ्री टाइम्स बुलाएंगे, उसमें टाइपिंग कराएंगे, लेकिन यहाँ पे ऐसा कोई सीन नहीं है। यहाँ पे सिर्फ एग्जाम होगा और उसके बाद सीधे आपका रिजल्ट आएगा, डीवी करवाया जाएगा। तो यहाँ पे ऐसा कोई सीन है नहीं कि यार आपको इसके बाद कोई और स्टेज बचा जिसमें आपको छाटेंगे, ठीक है। इसीलिए कट ऑफ थोड़ी सी इसकी हाई रह सकती है, क्योंकि सिर्फ सिंगल एग्जाम पर कुछ नहीं था इसमें, इसीलिए, ठीक है। तो 95 के आसपास जिसके यूआर में है I think safe रह सकता है, 90 के आसपास ओबीसी डब्ल्यूएस में, 85 एससी में और 80 एसटी में। इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, जब कट ऑफ आएगी तो आप देखना इसी के आसपास कट ऑफ आपकी रहेगी। प्लस माइनस टू थ्री का वेरिएशन हो सकता है, मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक है। और अगर बात करें हम एक्स सर्विस मैन की और एस एच की, तो ये कट ऑफ रह सकती है, बाकी इससे कम भी रह सकती है इनकी कट ऑफ, क्योंकि यार मतलब वैकेंसी काफ़ी थी और ऐसी वैकेंसी थोड़े से कम रहते हैं। देखो बेसिकली एक्स सर्विस में क्या करते हैं ना, इनको रिटायरमेंट के बाद थोड़ी सी घर की जॉब चाहिए होती है, तो ये कट ऑफ रह सकती है। बाकी देखते हैं क्या रहता है इनका, ठीक है। फीमेल्स की बात करें अगर हम, तो यहाँ पर देखो वैकेंसी मेल फीमेल की बराबर थी। तो ये मत समझना कि फीमेल की वैकेंसी मतलब कट ऑफ कम रहने वाली, क्योंकि यार देखो यहाँ पर क्या था ना, मैं बता चुका कि जो पोक्सो था और डबल ए था उस वो कोई ऐसा नहीं था कि सब किसी ने पढ़ रखा होगा, वो ऐसा था कि आपको पढ़ना पड़ेगा अलग से, दो तीन महीने देना पड़ेगा। और इस मैटर में कहीं कहीं फीमेल आगे होती हैं, जो ऐसे आपके सब्जेक्ट होते हैं जो कभी कभी पढ़ना पड़ता है, जैसे मान लो पेडागॉगी हो गया स्टेट में, ठीक है, मतलब ऐसे क्या होते हैं ना, थोड़ा सा ये इसमें पढ़ने में माहिर होती हैं, ये थोड़ा सा इसे ईजिली याद कर लेती हैं। तो कहीं ना कहीं कटाप में दोनों के देखो दोनों के आपस में कोई फाइट नहीं, लेकिन दोनों कटाप में अच्छा खासा फाइट होगा कि कटाप मेल कितनी फीमेल कितनी है, ठीक है। तो जिसके भी इसके आसपास है I think safe रहेगा। नाइन्टी से ninety two U R, eighty eight O B C, eighty seven E W S, eighty S C और सेवेंटी फाइव एस टी। बाकी ये थोड़ी सी और कम भी रह सकती है मेरे हिसाब से, ठीक है, खासकर एस टी और एस सी की। बाकी ये इससे कम देखो जहाँ तक मुझे लगता नहीं रहने वाली है, इसके आसपास ही कट ऑफ रहेगी। प्लस माइनस टू का वेरिएशन इसमें भी हो सकता है जहाँ तक मेरा मानना है, ठीक है। बाकी एक्स सर्विस मैन और एच एच में देखो जहाँ तक मेरा मानना है कि इसमें फीमेल की ये सब की वैकेंसी थोड़ी सी खाली जाएगी, क्योंकि थर्टी थ्री वैकेंसी है और हाँ हॉस्टल वार्डन की है, और आपको पता है इसके स्कूल हर जगह नहीं होते हैं, ट्राइबल एरियाज में ही होते हैं, थोड़ी सी वैकेंसी खाली रह सकती है, ठीक है। बाकी कट ऑफ और इसके अलावा कोई सजेशन और कोई आपका एक्सपीरियंस आप शेयर कर सकते हो। बाकी अटेंडेंस कितनी थी आपके क्लासरूम में आप बता सकते हो, ठीक है। ये कट आप देखो मेरे हिसाब से फीमेल की रहेगी, स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो।
और ये कटा आपके देखो मेल के रहेगा, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है। कोई डाउट तो आप comment कर सकते हो। बाकी I hope आप सब बहुत ही बढ़िया हो गया यार। आप वेट करो, बाकी जो भी आपका अगला एग्जाम है आप उसकी तैयारी करते रहो। इसके भरोसे किसी को बैठना नहीं है, क्योंकि आप सभी को पता है कि ऐसे एग्जाम्स में यार रिजल्ट का कोई पता नहीं होता कब आएगा कब नहीं आएगा। हालांकि रिजल्ट बहुत जल्दी आना चाहिए जहाँ तक मेरा मानना है, क्योंकि वैकेंसीज ये सारी मिशन मोड पे हैं, ठीक है। तेईस की सारी वैकेंसी जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट की थी सभी मिशन मोड के अंडर में थी, इस बात का ध्यान रखना आप। तो इसका रिजल्ट बहुत जल्दी आना चाहिए, बाकी देखते हैं, ठीक है। तो ठीक है, बाय बाय, टेक केयर, आपसे ध्यान रखना अपना। जय हिंद, जय भारत।